Okay, local function in C sharp, और साथ ही साथ आप देख रहे हैं कि C# के आगे लिखा हुआ है 7.0, ठीक है, 7.0 इसका वर्जन है। सबसे पहले तो नेम से ही हमें ये जाहिर हो रहा है कि local function से मुराद ये है कि एक फंक्शन के अंदर ही उसका फंक्शन कॉल हो रहा है, ठीक है, जो कि लोकल है उसके लिए। लेकिन डेफिनेशन क्या बता रही है वो देखते हैं। तो डेफिनेशन पे लिखा हुआ है C# 7.0 add a new feature called local function which allow local method to be defined and called within a method। यानी आपको C# क्या अलाउ कर रहा है कि आप जहां पर मेथड को डिफाइन कर रहे हैं उसी मेथड के अंदर ही उस मेथड को क्या कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, ठीक है। This was not possible in the previous version, जो प्रीवियस वर्जन में पॉसिबल नहीं था। The following code snippet define a method name add inside the main method and call within the main method। तो यहाँ पे एक कोड के हवाले से बात हो रही है जो हम प्रैक्टिकली करके देखेंगे। उस मेथड का नाम क्या होगा, ऐड, और वो ऐड मेन मेथड के अंदर मैं बनाऊंगा और बनाने के बाद वहीं पर उसे कॉल भी करूंगा। लेकिन अभी एक प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास जो विजुअल स्टूडियो मौजूद है वो लेटेस्ट वर्जन 7.0 को एक्सेप्ट नहीं करता, बल्कि 6.0 तक ही है। लेकिन हम पहले यहाँ पर कोड इंप्लीमेंट करके देखेंगे और कोशिश करेंगे उसके बाद कि कोई ऑनलाइन IDE को हम एक्सेस करें जो 7.0 को एक्सेस करता हो, और वहाँ पर इसे इंप्लीमेंट करके भी देख लेंगे कि उनका आउटपुट वैसे ही प्रिंट हो रहा है जैसे कि यहाँ पर होना चाहिए या नहीं। लिहाजा इस वक्त मैं एक प्रोजेक्ट में मौजूद हूँ और आप देख रहे हैं तमाम चीज़ें कमिटेड हैं। हम अपने प्रोजेक्ट को क्लीन कर लेते हैं। क्लीन करने के बाद मैं मेन मेथड में मौजूद हूँ, आप देख रहे हैं यहाँ पर, और मेन मेथड के अंदर हम एक मेथड बनाते हैं और मैं इसका नाम रखता हूँ इंट ऐड टू नंबर। तो मैंने दो पैरामीटर ले लेना है, integer a comma integer b, और उसके बाद मैंने इसकी बॉडी बना दी। बॉडी बनाने के बाद मैंने यहाँ लिखा रिटर्न a plus b, ठीक है, मैंने ऊपर रिटर्न टाइप नहीं लिखा है। और ये करने के बाद पब्लिक भी लिख लेते हैं, ठीक है, मेथड बन गया हमारा। अब प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त मैं कहाँ पर मौजूद हूँ, मेन मेथड के अंदर ही मौजूद हूँ, और इस वक्त जो मैंने चीज़ बनाई है वो एक और मेथड है। तो जिस मेथड के अंदर मैं मौजूद हूँ वहीं पर ही हमारा ये मेथड भी मौजूद है, आउटसाइड ऑफ that method. लेकिन यहां पर मैं क्या चाह रहा हूं कि इस मेथड को कॉल करना। तो मैंने यहां लिखा add small bracket open close a comma b, तो a comma b की जगह मुझे उसकी वैल्यू लिखनी होगी, तो 12 comma 12। तो इस बिहाफ पर जब आपका फंक्शन एग्जीक्यूट होगा तो आप कह सकते हैं कि इस वक्त जो मैंने यहाँ पर वर्किंग की है वो एक local function की है, ठीक है। अब यहाँ पर ये चीज़ विजिबल या डिस्प्ले नहीं हो रही है क्योंकि हमारे पास 7.0 वर्जन एक्सेप्टेबल नहीं है। कैसे पता चलेगा कि आपका वर्जन एक्सेप्टेबल नहीं है? ओके, इसके लिए आप क्या करोगे, अपने प्रोजेक्ट पे राइट क्लिक करोगे, प्रॉपर्टीज़ पे जाओगे, उसके बाद बिल्ड पर आओगे, बिल्ड पर आने के बाद नीचे आप देख रहे हो एडवांस्ड लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद लैंग्वेज वर्जन लिखा हुआ है जो कि डिफ़ॉल्ट है, और आप नीचे आओगे तो ये 6.0 तक ही है, उसके आगे नहीं है इस विजुअल स्टूडियो में। मुमकिन है 2015 या 17 से आगे के जो वर्जन है उसमें इससे ज़्यादा के वर्जन हो तो आप इसको एक्सेप्ट करके यानी यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद उस कोड को एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। तो इस चीज़ को प्रैक्टिकली अप्रूव्ड करने के लिए इन टर्म ऑफ आउटपुट हमने एक ऑनलाइन आईडीई ओपन कर रखी है जो ये है, और इस आईडीई के अंदर हम 7.0 को इस्तेमाल कर रहे हैं। लिहाजा जो कोड मैंने वहाँ पर अपने विजुअल स्टूडियो में किया था वो मैं यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ एज लाइक this. और पेस्ट करने के बाद आप देख रहे हो मैंने रन पर, अच्छा यहाँ पब्लिक की एक्सेस मॉडिफायर नहीं होगा क्योंकि ये ऑलरेडी स्टैटिक मेथड के अंदर मौजूद है, ऑल्दो बाकी तमाम चीज़ें वैसे ही हैं। और उसके बाद मैंने इसको रन कर दिया एंड here it is, और आप देख रहे हो कि हमारा आउटपुट यहाँ पर एग्जीक्यूट हो चुका है। ठीक है, तो हम यहाँ पर पब्लिक यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ये इस वक्त एरर शो कर रहा था, लिहाजा मैंने यहाँ पर पब्लिक लिखा था, क्योंकि ये जब एक स्टैटिक मेथड मेन मेथड के अंदर कोई हम मेथड बना रहे होते हैं तो वो पब्लिक नहीं हो सकता है। तो यही वजह है कि हमने अपने कोड से यहाँ से इसको हटा दिया, और आप देख रहे हो कि उसी कोड को जो मैंने यहाँ पर पेस्ट किया है सक्सेसफुली उसका आउटपुट यहाँ पर डिस्प्ले हो चुका है 24। तो ये local function है कि हम एक मेन मेथड के अंदर ही अपने एक मेथड को बनाते हैं और उसी मेन मेथड के अंदर उस फंक्शन को क्या करते हैं, कॉल कर लेते हैं। ऑल्दो अगर मैं प्रीवियस मेथड्स की बात करूं तो हम एक सेपरेट क्लासेस के अंदर मेथड बनाया करते थे और फिर मेन मेथड में आकर उसका ऑब्जेक्ट बनाते थे और then उसे कॉल किया करते थे। लेकिन यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि मेन मेथड में ही एक मेथड बनाते हैं और वहीं पर उस मेथड को क्या कर लेते हैं, कॉल करके विजिबल कर लेते हैं। That's it about local function in C#.